दोस्त वाज़की इस वीडियो में हम आप लोगों से बात करने वाले हैं सैमसंग की एक और नई फोन के आड़े में जिसका नाम है सैमसंग डिलक्सी M53 जो कि इंडिया में बहुत जल लॉंच होगा और इसका कुछ लीक और रिमर सैमसंग के तरफ से लीक होके आ चुका है यह कैसा है यह फोन और इस फोन की प्राइस केती है और इस यह फोन कब तक इंडिया में लॉंच होगा इस सब के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे तो चलिए दोस्तों वीडियो करते हैं शुरू लेकिन वीडियो को सुर करने से पहले आप इस चैनल पर पहली बारा है त और इसके साथ आपको square shape में quarter camera, नीचे में samsung की branding और आगे की तरफ बात करते हैं, तो आगे में आपको 6.7 inches की full hd plus super amyloid plus display देखने को मिल जाएगी, जिसमें की आपको in display fingerprint scanner, पंछोल selfie camera देखने को मिल जाएगा, और इसके साथ आपको core link का gorilla glass 5 का protection भी देखने को मिल जाएगी सामने की तरफ, के बाद इस phone के अगर processor बारे में बात करते हैं, तो इस phone में आपको qualcomm का snapdragon 750 का processor देखने को मिल जाएगा, जिसमें की आपको adreno 690 GPU के साथ ये phone आएगा, और इसके साथ इस phone में आपको 5G का support भी देखने को मिल जाएगी, और इसके साथ इस phone में आपको 6GB और 8GB का RAM बेरेंट और इसके साथ 128GB, 254GB का आपको storage आपको देखने को मिल जाएगी, और दोस्तो इसके साथ इस phone में आपको square shape में quadrere camera आता है, जिसका की male lens होगा 108MP का और इसके साथ आपको इस phone में ultrawiding lens, micro lens और depth sensing lens देखने को मिल जाएगी, और 32MP का आपको center punch hole display के साथ इस phone में 32MP का camera देखने को मिल जाएगा, जोकि selfie experience काफी जवरदस्त होगा, और दोस्तो इसके साथ इस phone में Android 11 का support, Android 12 का support और One UI के interface के साथ ये phone आएगी, और इस phone की battery के बारे में बात करते हैं, तो इस phone में आपको 7500MH की battery मिल सकती है, और इसके साथ 25W का super fast charging और इसके साथ इस phone के launch date के बारे में बात करते हैं, तो तब तक के लिए दोस्तो वीडियो में इतना ही आपको ये phone का सलगा, आप हमें comment बता सकते हैं, इस वीडियो को अगर लाइक ने के लिए तो लाइक कर दीजिए, तो तब तक के लिए जयाहिन बने मातराम.